आप मेरा वीडियो होने वाले वीडियो में तो में दिखाने वालो हो मेरे पहुत अपने आप लोगं को एक वीडियो में एक जो प्लांट टांप प्लांट की साइज कितनी थी प्लांट की इंप्रोवेंट्स का सीच थी कितने बड़े-बड़े तो नया शटक था अभी आप लोग देख सकते हो यह आप टर सेवन डेस वाद ना इसमें ने कोई क्लीनिंग की एनाई कोई फिल्ट्र टैंके लाइट जरूर दीए लेकिन आप लोग देखनें कि इनको फिसेस के बेबी क्या अच्छे बढ़ रहे हैं और इनको फीड खेला रहा था वो था फ्लैक कि यह वह टेट्राफ्लैक से बेगी फिसेस के लिए और जिनको खाखा कि कि सारे के सारे बेबी स बढ़ रहे हैं दीरे-दीरे लाड़ देख सकते हो कि वह वीडिया कि याथ अफ्लोड किया ता लेकिन यह seven देज हो चुका और आपके नुक्सान हो सकता है प्लांट्स का भी और या तो पानी में बहुत सार जो नीचे गंदगी यहां है वो भी एकदम बूलने लगेंगी तो मैं कहुंगा इसको डूंट यूज करें बिल्कुल भी यूज प्लांटेड यूज टैंक में मैंने यूजिंग का सजेशन नहीं देता हूं अब मेरे पास एक चीज आती है इस पंज मिलता है एक जो नया रखते हैं आपने लोग अपने क्लीन करेंगे और साफ करते हैं या थोड़ा सा उपर उपर तो कर सकते हो लेकिन इससे भी गंदगी छूट के नीचे जाएगी और 4-5 दिन तक तो पानी दालना पड़ेगा अल्दा पीजे भी यूज़ करने के एक भी सही तरीका मुझे नहीं लग रहा है नसलिदन कभी हां मैं सेनेटाइजर लगाए पैन लगा हुए कुछ भी है कुछ भी हो एक खाना वाना का हैं गलती से हैंड वास भी करेंगे तो साबून या कैमिकल या है लगी संगुठे में मैंने रवड से बांद दिया है यह टॉप फिल्टर का इस पंज एक और इसको करते हैं धीरे धीरे आप लोग देखेंगे यहां पर पास से कि इतने अच्छे तरीके से में थोड़ा से यहां पर साफ किया हुआ है ऐसे ऐसे आपने लोग इसको घिसके पूरा साफ कर देते हैं धीरे-धीरे कि मतलब की नहीं फिसस को प्राबलम हो और नहीं पानी को और नहीं पानी को इपर कचड़ा तैरे अब यहां पर बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि बिना सी ओटू बिना किसी फिल्ट्रेशन के मॉलिफिसस के बेबी और क्या इ आता है उसमें अमोनिया के इतने जादा फरक नहीं होता है तो इस कंडिशन होगी मैंने एक सोबो का हैंग ओन फिल्टर मगा लिया है और मैं इसको इसको इस्टॉल करूंगा को यह तो पानी के अंदर घूलेगी और उसके बाद इसमें पानी में दिखने लगेगा कश्डा अधीं अधी अधीशे ने दीखे ने अधीशन से देख रहे होंगे, आप लोग देख रहे होंगे कैसे कशडा वुड़ रहा है पानी में अभरी इसमें देख सकते हैं एक मेरी मौ पर मॉस थी जो इमने वूड में लगाया हूँ इसकी घूज़ अच्छी हो रही है और जो पाकिस्तान नेपाल इन जो हमें काफी इसली मिल जाता है आपको एक्रोटिक सॉप्स में बिल जाएगा और यह काफी स्ट्रॉंग प्लांट है मतलब कि नॉन स्योटू टैंग के लिए सिर्फ अगर आप लाइटिंग के बेस पर कोई टैंक चलाना चाहते हैं तो मैं यह कहूंगा कि आपको इस अच्छा कोई प्लांट नहीं मिलने वाल है और इसकी खुबसूर्ती और इसकी ग्रोथ वगरा भी रेक सकते और सबने कुछ प्लांट सेहीं लगे हुए नीचे दर्फ आप देख रहों यह मैंने मंगाया थे पुने से और यह इनकी ग्रोथ लगभग तीन चार महीने हो चुके हैं और यह एक डेड नहीं हुए है पर यह इनकी ग्रोथ उतनी कि इतनी ही है तो मैंने इनको शिफ्ट किया इस वाले टैंग में डाला लिक्विड कारवन फटलाइजर वगारा भी डाल दिया पर दुसके इनका कुछ खास असर देखने क्ले नहीं मिला अब आप लोग देख रहे हो कि इतना करने बाद कांच तो क्लिए रोगे लिगन कांच के अंदर की कंडिशन आप लोग देख सक सब्सक्राइब का है इसकी मोटर जाती है पानी के अंदर इसका वाट ज्यादा है लेकिन इतने वाट का में फिल्टर सेजिशन नहीं करता हूं इतने च्छोटे टाइंग के लिए बट मेरे पास है इसे मैं फटाफट लगा देता हूं आप लोग इसका पूरा वीडियो दे जैसे अग trasver का इसमें पॉर्टि्ट पांडि के अंदर रहेगी और रहाए वृनस वी जीया से मोटर इसंदर रहेती चाइमबर के जैसे आपका की कैनिस्टर फिल्टर होता है इसको लेकिन यहां पे लगा है इसके लिए पानी इसफारेयिघे ही उसके साथ में छोड़े आ और इसके अंदर बने हुए है कि दो मेडिया डला हुए है एक तो कि देखें इसके अंदर कार्बन प्लस यह दोनों है यह खारा हुजाते हैं इसे चेंज भी कर सकते हैं तो इसकी है कुछ दूसरी चीजिए आप डाल सकते हो यह करने के बना हुए कितना ज्यादा फोर्स फ्लो करना है यह सबसे पहले लोग लगा क्या आपने दिखाता हूं उसके बाद मैं इसको ढखकन लगाओ वाइब्रेट हो रहा है कि इसे चैसे लगा दी पीछे से लगा दी यह सामने जहां से आपका यह इजी पड़े यह आप देख उसको लगाते साथ ही यह आप लोग देख सकते उपर से इसमें भर रहा है पानी जैसे इसमें पानी भरता है अब यह पानी वापस रिटर्न आएगा और इसकी स्पीड सिट कर सकते हैं अगर आपनी को को तेज कर दिये तो इधर घुमा की तेज जाएगा अब इसको धीमा भी कर सकते कर सकते हैं कि इसे मेडियां पर रखा हुआ हूँ यह बहुत ही सॉफ्ट तरीके से वर्ग करता है इस पेसली प्लांटक टाइंग के लिए बनते हैं फिल्टर हैंग-उन करवाने ही पड़ेंगे अब बीट करते हैं इसको देखते हैं एक घंटे बाद की कितना पानी साफ होता है आप लोग देख सकते हो अभी करीब एक से डेढ़ घंटे हो चुके हैं और पानी आप लोग और ग्लास भी देख सकते हैं जो माउट करके दिखाता हूं और एक-एक यहां बागल में रखवा जो में ब्लू क्लर का बैग्राउंड लगा हुआ है इस पे भी अभी हम लोगों ने सिर्फ पानी चेंज कर दिया था विकॉस इस फिल्टर नहीं लगा था और पानी इसका भी गंदा हो रहा था ग्लास पर उसका अपडेट मैं नहीं प्रोथ भी हो रही है अब लोग देख सकते हो लब ऐसा लग रहा है कि बड़े हुए हैं और जैसे यह एक्टिव हैं और अच्छे हैं वह स्पीट से लग रहा है कि एक से डेड़ महीने के अंदर यह काफी ज्यादा बड़े हो जाएंगे और इन प्लांट्स को देख सकते ह पतिया निकल रही है और जो इंडियन एक्वार्टिक्स प्लांट्स हैं उनको ही तो आप लोग देखी सकते हैं वो तो टॉप पे ही वो कर रखी है अब इनकी छटाई भी करनी पड़ेगी फिल्टर बकायदे चल रहा है तो उम्मीद करता हूं आप लोगो मेरे यह जाया हुग और अच्छा भी लगा हुगा तो आप लोग मेरे चैनल पर यूवी बने रहेंगे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और सेयर तो विल्कुल करेंगे ही तो आज के लिए खतम करते हैं यहां पर कहानी तो आप लोग मेरे चैनल को जोईन जरूर की कीजिएगो डिस्क्रिप्शन वाक्स उसारी चीज़िए की जानकारी यां दी हुए है जिनकी जानकारी में है वेसाइट यह कुछ आपनों को एक्स्टा जानकारी चाहिए तो तो आज के लिए बस इतना ही थैंक्स बाचिंस वीडियो बाए-बाए-बाए-बाए-बाए-